Hello everyone, welcome to my channel wangxian my world. चलो lovestory of werewolf and vampire के पार्ट थ्री को स्टार्ट करते हैं। lanwangji इस बार werewolf वर्ल्ड के बॉर्डर्स पर भ्रमण के लिए जाता है। वहाँ पर वो सेना और सीमांत पर बसे जगहों को जांचता है। उसके बाद घूमते घूमते मानवों की दुनिया में जाने का विचार करता है। वो अपने को पूरा एक मानव में परिवर्तित कर देता है और मानव दुनिया में प्रवेश कर देता है और ये जानना चाहता है कि कहीं मानव की दुनिया के लोग कहीं werewolf वर्ल्ड में हमला करने की तैयारी तो नहीं कर रहे। वहीं दूसरी ओर weiwuxian भी अपने दोस्तों के साथ भेष बदल कर ह्यूमन वर्ल्ड में घूमने आया होता है। वो कहीं जगह घूमता है फिरता है, अलग अलग जगहों की खाने की चीज़ों को चखता है, कई तरह के फलों का रस तथा कई तरह की शराबों को चखता है जो शुद्ध फलों के रसों से बनी होती हैं। वहीं wangji कई बार चाय खाने या चाय की तफरी और शराब खानों में जाता था और मानव दुनिया की बातों को सुना करता था, पर कोई विशेष बातें नहीं हुआ करती थी, केवल आपसी बातें ही थी, कोई युद्ध वगैरह की खबर नहीं थी। ऐसे ही दिन बीतते जाते हैं और एक दिन wangji और weiwuxian की ह्यूमन वर्ल्ड में पहली मुलाकात होती है। विंग wangji के आगे पीछे घूमता रहता, उसको परेशान करता रहता, उसको कभी एक सवाल पूछता, कभी दूसरा पूछता, कभी तीसरा पूछता, कभी कैसा सवाल पूछता, कभी कैसा, कभी कैसा। wangji तो विंग से बहुत अनॉय हो गया था और उसको बार बार कभी सैम, कभी शेमलेस, कभी रेडिकुलस कहता रहता। विंग जब भी wangji के माउथ से ये वर्ड सुनता तो उसको बड़ा ही मज़ा आता। wangji कहीं भी जाता तो विंग उसके पीछे पीछे वहाँ भी आ जाता। धीरे धीरे अब इवनिंग का टाइम भी हो जाता है और wangji अपने इन में चला जाता है सोने के लिए, तो विंग भी wangji के साथ उसके रूम में आ जाता है और उसके बेड में लेट जाता है और wangji से फिर से अपनी बातें शुरू कर देता है। पर अब वो wangji को अपनी बातों से परेशान नहीं करता, वो wangji से उसके बारे में पूछता है। wangji पहले तो नहीं बताता, फिर विंग ही अपने बारे में बताना शुरू करता है। मेरा नाम विंग है और मैं वे सेक्ट सेक्ट से हूँ। मुझे घूमना फिरना बहुत पसंद है। अब wangji भी अपने बारे में बताना शुरू कर देता है। मेरा नाम lanzhan है और मैं लैन सेक्ट से हूँ। मैं लैन सेक्ट का जनरल हूँ और अभी अपनी छुट्टियाँ बिताने आया हूँ। दोनों एक दूसरे से कंफर्टेबल होकर बातें करने लगते हैं। बातें करते करते कब एक घंटा बीत जाता है और उन दोनों का डिनर भी आ जाता है, उनको पता भी नहीं होता। दोनों अब अपना डिनर करते हैं। उसके बाद हाथ मुँह धो के शावर वगैरह लेके खाना खाने के बाद दोनों थोड़ी देर तक मेडिटेशन करते हैं। एक घंटे बातें करते समय दोनों ने एक दूसरे को अपनी असली पहचान नहीं बताई थी। और थोड़ी देर बाद मेडिटेशन के बाद weiying तो बेड पर और lanzhan फ्लोर पर अपना बिस्तर लगाकर सो जाता है। ऐसे ही दोनों की पहली रात निकल जाती है और सुबह होती है। दोनों नहाते धोते फ्रेश होकर नीचे आकर अपना ब्रेकफास्ट करते हैं और आगे के टूर पर निकल जाते हैं। ऐसे ही करके दिन बीतते जा रहे थे और दोनों दोस्त बनने लगते हैं। उधर werewolf वर्ल्ड में एक दिन कई सारे एल्डर लैंड मॉन्क आते हैं और जो मास्टर बॉस सैरन के शिष्य होते हैं। लैंस चिरैन सारे मॉन्क्स का वेलकम करता है और सारे मॉन्क लैन चिरैन को अपने आने का कारण बताते हैं कि मास्टर बॉस सैरन ने एक प्रोफेसी की है जिसमें werewolf वर्ल्ड का सेकंड प्रिंस lanwangji और vampire वर्ल्ड का क्राउन प्रिंस weiwuxian शामिल है। इस प्रोफेसी में wangji और weiwuxian ही दोनों वर्ल्ड के बीच की मिसअंडरस्टैंडिंग को ब्रेक करेंगे और दोनों एक दूसरे के सोलमेट्स और फ्यूचर पार्टनर्स भी होंगे। दोनों का जो चाइल्ड होगा वो पूरे वर्ल्ड में रूल करेगा और चारों तरफ सुख, शांति और समृद्धि लाएगा। लैन प्रोफेसी सुनकर पहले तो थोड़ी देर के लिए शांत होता है, फिर गुस्से में उठता है और सारे मॉन्क से कहता है कि हम उस vampire क्राउन प्रिंस को lanwangji का फ्यूचर पार्टनर एक्सेप्ट कभी नहीं करेंगे, चाहे कैसे भी मिसअंडरस्टैंडिंग रही हो, पर मेरी भाभी लैनी और मेरे भैया जिंगहन जुन की मौत का जिम्मेदार वे चांग से है, जो उस weiwuxian का फादर है। सारे मॉन्क्स लैन लैन चिरैन को बहुत समझाते हैं, पर लैन चिरैन नहीं मानता और कहता है कि मैं इस प्रोफेसी को पूरा नहीं होने दूंगा। सारे मॉन्क्स कहते हैं कि प्रोफेसी तो पूरी होकर ही रहेगी, आप कुछ नहीं कर सकते। और सारे मॉन्क्स पैलेस को छोड़कर चले जाते हैं। वहीं दूसरी तरफ wangji और weiwuxian की दोस्ती और गहरी होती जा रही थी। समय के साथ साथ दोनों की दोस्ती का प्यार में बदल गई, दोनों को ही पता नहीं चला। दोनों साथ में कई जगह जाते, यहाँ तक कि दोनों ईलिंग में भी घूमने जाते हैं और खूब मस्ती करते हैं। अब समय के बीतने के साथ साथ दोनों का एक दूसरे से बिछड़ने का समय भी आ जाता है। जाने से पहले दोनों फिर से ईलिंग में मिलने का वादा करते हैं और एक साल बाद फिर ईलिंग में मिलेंगे ऐसा वादा करते हैं और दोनों एक दूसरे को बड़े इमोशनल होकर विदा करते हैं। weiwuxian अपने vampire किंग वर्ल्ड में और wangji अपने werewolf वर्ल्ड में वापस आ जाता है। मैं अपनी स्टोरी को यहीं पर फिनिश करती हूँ। अगर आपको मेरी स्टोरी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और मेरे channel wangxianmyworld को सब्सक्राइब ज़रूर करना और आगे की स्टोरी हम नेक्स्ट पार्ट में जानेंगे। And take care, bye bye, tata.